अब पहले मैं बात करूंगा कुछ गलतियों की, जो बच्चे गलतियां करते हैं, जिन गलतियों से आपको बचना है, वरना जिससे आपका एग्जाम पास करने के अंदर आपको दिक्कत आ जाएगी। कौन कौन सी गलतियां करते हैं, बच्चों को सिलेबस का ही नहीं पता होता। ctet का पढ़ रहे तो उसके अंदर आप लोग पता नहीं क्या क्या पढ़ते रह जाते हो। अरे भाई, आप लोगों ने कभी एक चीज नोटिस की है, अगर मैं ctet पढ़ाता हूं तो ctet से बाहर नहीं जाता, अगर मैं डी ट्रिपल एस भी पढ़ाऊंगा तो उससे बाहर नहीं जाऊंगा, अगर मैं केवीएस पढ़ाता हूं तो उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाऊंगा, अगर मान लीजिए super tet हो या कुछ भी हो, जो भी एग्जाम के लिए आप लोग तैयारी करते हो तो टू the point उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़िए, वरना पढ़ने के लिए दुनिया भर की चीज है। तो आपने देखा होगा मैं बिल्कुल एग्जैक्ट पढ़ाता हूँ, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ाता हूँ, इसलिए इसलिए इतना कंटेंट पेपर के अंदर आपको देखने को मिलता है। तो सबसे पहले आपको सिलेबस की नॉलेज होनी चाहिए। आप किसी भी पेपर के लिए तैयारी कर रहे हो, ctet के पेपर में जो मैं यहाँ पर आपको क्लासेस देता हूँ वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग होती है, ठीक है। अब आपको सिलेबस की नॉलेज हो या नहीं हो, अब आपका टाइम गया, अब आप लोगों को जो जो मैं कराता जा रहा हूँ वो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग ही कराता जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी होती है, सिलेबस की नॉलेज ध्यान रखनी होती है कि किन चीजों से आपको बचना होता है, कौन सी चीजें करनी होती है। उसके बाद देखिए, अब आपका जो पेपर है ना, ये नया पैटर्न जो मैंने लिखा हुआ है ना, अब आपका पेपर वो रटने वाली चीज पर आधारित नहीं है कि आपका फैक्चुअल क्वेश्चन आ गया, थोड़े बहुत अंडरस्टैंडिंग वाले क्वेश्चन आ गए। मैक्सिमम जितने क्वेश्चन एग्जामिनर पूछ रहा है, जो पिछली बार भी 20 अगस्त में पूछे, वो उसने सारे समझ पर आधारित पूछे, अंडरस्टैंडिंग वाले पूछे। तो अब चीजें आपको रटनी नहीं है, अब चीजें आपको समझनी है। जो भी कंसेप्ट पढ़ रहे हो, मान लीजिए आप पियाजे पढ़ रहे हो, कोलबर वाइगोत्स्की पढ़ रहे हो, ठीक है, तो इनके कंसेप्ट को समझना है, ना कि रटना। पेपर आपका इस सिलेबस से बाहर कहीं नहीं जाएगा, बस एग्जामिनर क्या करता है, लैंग्वेज को घुमा कर देता है, बस और नहीं है। अगर आपने कंसेप्ट समझ लिए तो कितना ही घुमा कर देख लो, वो आप लोग उसको आराम से कर जाओगे पेपर के अंदर, ठीक है। दूसरी बात, बच्चे क्या काम करते हैं, पेपर के अंदर ग्रामर पढ़ते हैं। अरे भाई, आपके एग्जाम में ग्रामर आती नहीं है। दो लैंग्वेज आप लोग लेते हो, उन दो लैंग्वेज के अंदर आपके पैराग्राफ आते हैं, उन पैराग्राफ के अंदर आपको ग्रामर देखने को मिलती है। तो आपको दुनिया भर की ग्रामर पढ़ने की जरूरत नहीं है। और इसका एक शॉर्टकट तरीका आपको और बताता हूं। आप लोग क्या काम करना, ग्रामर के लिए यूट्यूब के ऊपर सर्च करना। जैसे ही आप लोग यूट्यूब के ऊपर सर्च करोगे, वहां पर लिख देना बेसिक ग्रामर, तो basic grammar by Sachin sir या sachin academy लिख देना, एक वीडियो आ जाएगी, ठीक है। उस वीडियो के अंदर जितना ctet के अंदर लगभग आपकी ग्रामर चाहिए होती है वो मैंने उसके अंदर कराई हुई है। उसके अंदर मैंने आपको संधि कराए हुए हैं, उसके अंदर आपको ये आ, क्या नाम है, उपसर्ग प्रत्यय यहाँ पर आपके कराए हुए, अलंकार आपको कराए हुए। एक वीडियो के अंदर मैंने आपकी बेसिक ग्रामर कंप्लीट कराई हुई है, उस वीडियो को देख लेना। तो लास्ट के टाइम में ये जो आपकी ग्रामर की समस्या है ना, ये ग्रामर की समस्या खत्म हो जाएगी। तो पूरी ग्रामर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बेसिक ग्रामर आप लोगों को पढ़ने की जरूरत है ctet के एग्जाम के लिए, ठीक है। ctet के एग्जाम के लिए बेसिक ग्रामर पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर कोई टेट का एग्जाम होता है उसमें भरकर आपकी ग्रामर आती है, ठीक है, लेकिन इसके अंदर आपका आधे में पेडागोजी आती है, आधे में आपका पैराग्राफ आता है, और उन्हीं पैराग्राफ में से आपको ग्रामर देखने को मिलती है। एक वीडियो मैं पैराग्राफ के ऊपर डाल दूंगा, वरना हर साल मैंने बना के डाल रखी है, आप लोग उसको जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो ग्रामर के लिए ये आपके लिए रामबाण वीडियो होने वाली है बेसिक ग्रामर की, जो मैंने पहले ही अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड की हुई है, सर्च मार के देख सकते हो।
दूसरी बात ध्यान करते हैं पैडागोजी के ऊपर। बच्चे सोचते हैं पैडागोजी को भी रट जाओ, भाई पैडागोजी रटेगी नहीं, पैडागोजी समझनी है, और समझने के बाद जब आपको जॉब मिल जाएगी तो जो यहाँ पर आपने पढ़ा है इस चीज का इंप्लीमेंटेशन फिर आपको अपने स्कूल के अंदर करना होता है, बच्चों पर करना होता है कि किस प्रकार का शिक्षण आप अपने बच्चों को दे रहे हो, क्या क्या समस्या आने पर किस प्रकार की चीजें आप लोग यूज करते हो, ठीक है। ये बात आपको समझनी है, तो पैडागोजी आपको समझनी है। और जो चीजें मैं आपके लिए अभी लाने वाला हूं, अभी तो मेन चीज आपके लिए आई नहीं है, ठीक है, तो आपको पता लग जाएगा कि पैडागोजी आपको कैसे करनी होती है, या आप लोग जो मुझसे पढ़ते हो आपको पता भी होगा, ठीक है। उसके अलावा टैग वर्ड आपको ध्यान रखने होते हैं। अगर मैं बात करूं पॉजिटिव टैग वर्ड की बात करूं और ने-, नेगेटिव टैग वर्ड की बात करूं, इनको देख लेना भाई, इनसे जो आपका पेपर होता है, इनसे आपका पेपर में आपका टाइम भी बचेगा, ठीक है, इससे आपका पेपर के अंदर आपका टाइम भी बचेगा। मैंने कलर उल्टे उल्टे कर दिए, इससे आपका पेपर के अंदर टाइम भी बचेगा और एग्जैक्ट आंसर आपको मिलता है इनके द्वारा, ठीक है। तो आपके लिए बहुत जरूरी होता है। ये भी आप लोग यूट्यूब पर सर्च कर लेना, tag words by Sachin sir या sachin academy, ये भी आपको मेरे वाले देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो क्या गलती आपको नहीं करनी, आपको पूरी ग्रामर पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको चीजें रटनी नहीं है, चीजें आपको समझनी है, सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ना है, सिलेबस के बाहर आपको नहीं जाना है, और आपको ये पैडागोजी की समझ आपको अच्छी प्रकार से होनी चाहिए, ठीक।